कि अलो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा बजा डिस्कावर का आउयल कैसे चेंज करते हैं कि दोस्तों इसके लेफ्ट सेड में कि गेर पैंडल के पास एक बोल्ट होता है यह बोल्ट होता है अठरा लंबर का इस बोल्ट को खोल लीजिए दोस्तों कि दोस्तों गाड़ी जब गरम हो जब मत खोली है और गरम रहता है हाँ चल जाएगा यह देखिए दोस्तों टोटल किता और काला हो चुका है इसका दोस्तों इसके अंदर जाली भी होती है तो जाली को बाहर लिका लीजिए इसमें मेटल वगरा वैठे हो रहता है कच्रा साफ करके बिठाइए उसका जाली को साफ करिए अच्छे तरह से यह देखिए दोस्तों इसको साफ करके बिठाइए दोस्तों पुरा हो लिका लेजिए पुराना दोस्तों गाड़ी लेफ्ट सेड में क्रास करके लिका लिए पुरा लिकल जाएगा ओई दो तिन बार क्रास कीजिए क्ष़ां क्ष़ा बार क्रास कीजिए क्ष़ां क्षोपां क्ष़ां क्ष़ां कि दोस्तों उसके बाद अच्छे साफ कपड़े से लेगे उसकी जाली को साफ कर दीजिए यह देखिए दोस्तों इसमेटर लगे वार रता है मैगनेट पे जाली के मैगनेट पे अच्छे तरह के साफ कीजिए सिंपल इसको बिठा दीजिए दोस्तों कि आसानी से बढ़ जाएगा है फिर आके बिठा दीजिए इसके लेवर रहना चाहिए दोस्तों यह जभी बैठेगा है इसके बाद इसका बोल्ट साफ करके बिठाई है पुरा हास से बिठाई है बोल्ट या तो रॉंक ट्रेड बैठेगा तो और लीकेज होगा फुरा टाइट नहीं होगा बोल्ट पुरा हास से बिठाई है फुरी बैठेगा हो पुरा के बाने से टाइट कर दीजिए इसको इसके बाद दोस्तों इसका ओईल फिल्टर चैंज करना है हमको यहां टलंबर के बोल्ट खोल लीजिए तीनो आटलंबर के पाना बढ़ता है दोस्तों इसको पकड़ के लिका लिए तब आगे इसमें स्प्रिंग होता है इसको इसको क्याप लिकाल गाया है यह इसका ओईल फिल्टर इसको लिकाल लीजिए यह देखिए दोस्तों कितना मेटल बाइट है वाए उपाद इसको दुसरा डाल देंगे हम नावा वाला इसको फेक देते हैं पहले इसको अच्छे तरह के से कप्रे से साफ कीजिए अच्छा साफ कीजिए दोस्तों इसको कप्रे से इसके बाद इसके क्याप को साफ कीजिए और इंग वगेरा को इसके साफ कीजिए यह देखिए दोस्तों इसका ओइल फिल्टर नवा वाला दोस्तों इबीस रुपे का होता है ज्यादा होंगा नहीं होता है कभी भी आप आइल चेंज करें ओइल फिल्टर जरूर दाले यह देखिए दोस्तों नवा आइल फिल्टर यह जो ओरिंग वाला हिस्सा है दोस्तों अंदर के और बढ़ता है इस तरीके से कि देखिए बढ़गा है कि स्प्रिंग होता है कि स्प्रिंग रहना ज़रूरी है कि खाचा है जो खाचा निच्छे की और जाना चाहिए यह तो ऑली केश होगा जिसके आइट लंबर के बोल्ड बिचा दीजिए जिसके आइट लंबर के बोल्ड बिचा दीजिए जिसको आइट लंबर के पाने किसे टाइट कर दीजिए जो अच्छी तरह से टाइट कीजिए यह तो ऑली केश होगा जो जो खाचा निच्छे के और यह आना चाहिए यह तो ऑली केश होगा इसके बाद इसका वाइल का खोल लेता है इसको साफ कर देजिए मैं तो अंदर के मठी से ले जाएगा अंदर साइट की इसके बाद ओएल डाली है दोस्तों मैं सरवोद आ रहा हूं 20W40 आपको जो पसंदे वो डाली है आप कैस्टल भी डाल सकते हैं यह हैस्ट भी डाल सकते हैं 20W40 ही डाली है दोस्तों डिस्कावर में डिस्कावर हें डिस्कावर 125 डिस्कवर 150 ओं चैंज का तरीका से मीश्च आता है लेख चैड ही रहता है ऑईल बोल्ट और सेम पाना है बढ़ता है 8 लंबार का सब सेमी रहता है्ट या 125 हो या 150 हो दोस्तों इसमें एक लेटर और लाता है एक लेटर ही दालिए पूरा इसके बाद इसके लेवल गेज को चेक कीजिए मिनिमम मैक्जिमम पे रहता है मैक्जिमम पे रहना चाहिए उपर वाले खाचे पे उपर वाले खाचे पे रहना चाहिए इसका क्याप लगा दीजिए कि आप लगा कि अच्छी तरह से टाइड केजिए नहीं लिके जोगा अफ़र से भी ठीके दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए सस्क्राइब कीजिए ठीके दोस्तों फिर मिलता हूं मैं अगले वीडियों में